नमस्कार दोस्तों, आज की मुख्य खबर कुछ इस प्रकार से है। लाठी के बल पर भूखंड हथियाने का प्रयास करने वाले 31 दबंग लोगों के खिलाफ मामला दर्ज, पुलिस कर रही है तलाश। कामा थाना क्षेत्र के गांव टायरा में लाठी के बल पर भूखंड हथियाने का प्रयास करने वाले तथा एक राय होकर भूखंड मालिक के घर घुसकर हमला, मारपीट, फायरिंग करने वाले 31 दबंग लोगों के खिलाफ पीड़ित रईस मेव ने कामा थाने में मामला दर्ज कराया है। मामला दर्ज होने के बाद फायरिंग व मारपीट की घटना को अंजाम देने वाले आरोपी गांव से फरार हो चुके हैं। पुलिस अब उनकी तलाश कर रही है। आप देख रहे हैं घायल किस प्रकार से घायल किए गए हैं और वो अस्पताल में भर्ती हैं। वीडियो में आपको दिखाया गया है, देखते रहिए। अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। कामा थाना अधिकारी कमरुद्दीन खान ने बताया कि गांव टायरा निवासी रईस पुत्र समय सिंह मेव ने गांव के ही 31 लोगों शरीफ हुसैन, जावेद, जुबेर, हाफिज, मौसम, मुबीन, आबिद, जाहुल, फौजू, अहमद, ताहिर, तैयब, इरशाद, वकील, शाकिर, महबूब, साबिर, मुशर्रफ, समीम, जैकम, फखरुद्दीन, अजरुद्दीन, हमीद, कल्ली, इंसाफ, करीम, जलीस, नफीस, मनीष व रसूला को नामजद करते हुए घर में घुसकर हमला, मारपीट व फायरिंग तथा हमला करने के बाद घर में लूटपाट, सामान तोड़ने व नकदी लूटने का आरोप लगाते हुए कामा थाने में मामला दर्ज कराया है। थाना अधिकारी ने बताया कि पीड़ित रईस मेव ने दर्ज मामले में बताया कि गांव टायरा में उसके साड़ू के लड़के अकील ने एक प्लॉट खरीदकर उसकी रजिस्ट्री भी अपने नाम करा ली और जिस पर वह काबिज है, परंतु गांव से ही फौजू मेव, तैयब, ताहिर हुसैन आदि इस प्लॉट को जबरन हथियाना चाहते हैं, जिसको लेकर बुधवार को उन्होंने गांव टायरा में अपने घर पर पंचायत बुलाई और हमें भी बुलाया था। पंचायत में उन्होंने कहा कि तुमने जो प्लॉट खरीदा है वह हमारे नाम करा दो। प्रार्थी ने कहा कि मैंने यह प्लॉट पाँच लाख रुपए में ख़रीदा है, मुझे इसके पैसे दो, मैं प्लॉट दे दूंगा। लेकिन आरोपियों ने कहा कि हम तुझे पैसे भी नहीं देंगे और प्लॉट भी लेंगे। इस बात पर आरोपियों ने पंचायत में ही रईस के साथ मारपीट कर दी, जिसके बाद वह घर आ गया। थोड़ी देर बाद ही आरोपियों ने अवैध हथियार, लाठी, डंडा, फरसा, सरिया से लैस होकर उसके घर पर हमला बोल दिया और हुसैन ने जान से मारने की नीयत से फायर कर दिया, जिसकी गोली लगने से यासीन मेव घायल हो गया। इसी दौरान शरीफ, मुबीन, जुबेर व हाफिज ने भी फायरिंग कर दी। जावेद फरसों से वार करने लगा। घटना में छह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। तीन लोगों को भरतपुर रेफर कर दिया गया है, जहां उनकी हालत नाजुक बनी हुई है। मामला दर्ज होने के बाद पुलिस अब आरोपियों की सरगर्मी से तलाश कर रही है।
आरोपी गांव छोड़कर फरार हो चुके हैं। गांव में शांति कायम करने के लिए एहतियात के तौर पर पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। मामले को लेकर डीएसपी प्रदीप कुमार यादव का कहना है कि कल बुधवार को गांव टायरा में एक प्लॉट को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया था, जिसमें आरोपी लोग रईस मेव के प्लॉट को जबरन हथियाना चाहते हैं, जिसको लेकर आरोपियों ने रईस के घर पर हमला बोल दिया, जिसमें जावेद व हुसैन ने अग्रणी भूमिका निभाई थी। मामला दर्ज कर अब आरोपियों की तलाश की जा रही है। तो दोस्तों, इसी प्रकार खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें तथा इन खबरों को अपने दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आप देख रहे हैं पुलिस ने गांव में दबिश दी है, उसकी वीडियो भी आप देख सकते हैं। ये वीडियो चल रही है, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। तो दोस्तों, हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।